सोने को निखरने के लिए तपना पड़ता है।
आपके नंबर कम आए हैं लेकिन अपने आप को आप एवरेज बच्चा नहीं माने, क्योंकि उस कैंपस के कण कण में मन विराजने लग जाता है।
तो उन्होंने
तो ग्यारहवीं स्कूलिंग करके बारहवीं फाउंडेशन में जब बच्चे आते हैं तो जेडी जैन के बच्चे भी प्रिंस में काफी पढ़ते हैं, सक्सेस भी अच्छे हो रहे हैं।
यस सर यस सर
नमस्कार, NEET Success Stories का सिलसिला जारी है और आज हमारे बीच में दो प्रतिभाएं, चूरू का अक्षत भाटी और मदनगंज किशनगढ़ का कुणाल सेन। अक्षत भाटी ने 658 मार्क्स हासिल किए हैं और कुणाल सेन ने 619 मार्क्स हासिल किए हैं नीट 2021 में। दोनों बच्चे डॉक्टर बनने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं चलता हूं अक्षत भाटी की तरफ। अक्षत, अपने बारे में, परिवार के बारे में बताएं।
सर मैं अक्षत चूरू का रहने वाला हूँ, जिसमें मैं एक जॉइंट फैमिली में रहता हूँ, जिसमें मेरे पापा मम्मी हैं जो कि दोनों गवर्नमेंट सर्विस में हैं। जिसमें
मम्मी पापा दोनों ही गवर्नमेंट लेक्चरर हैं।
बिल्कुल बिल्कुल सर,
पापा जी केमिस्ट्री के और मम्मी जी पॉलिटिकल साइंस के।
बिल्कुल बिल्कुल
तो दसवीं कौन सी स्कूल से की आपने?
सर। दसवीं मैंने होम टाउन में एक लिटिल फ्लावर स्कूल से की।
लिटिल फ्लावर अच्छा स्कूल माना जाता है।
बिल्कुल सर।
तो जब ग्यारहवीं में आए तो साइंस के लेक्चरर पापा जी ने कहा होगा कि नहीं साइंस में जाएगा बच्चा, मम्मी ह्यूमैनिटीज पॉलिटिकल साइंस के, तो उन्होंने कहा होगा बेटे को ह्यूमैनिटीज दिलाते हैं।
नहीं नहीं सर, ये टेंथ के बाद साइंस लेना ये मेरा डिसीजन था।
जी बहुत अच्छा जी। और बताएं परिवार के बारे में।
बिल्कुल। और मेरे घर में एक मेरा छोटा भाई है जो, और मेरे दादा दादी हैं जिनके आशीर्वाद से आज मैं डॉक्टर बन पाया।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
और
तो जेपी सैनी सर केमिस्ट्री के लेक्चरर चुरू वाले।
बिल्कुल बिल्कुल, उन्हीं की सलाह थी कि मैं आज प्रिंस में एक विजिट।
जी, कौन सी क्लास में आए थे आप?
मैं सर ट्वेल्थ में यहाँ प्रिंस में आया था। ट्वेल्थ में, ग्यारहवीं में स्कूलिंग की थी होम टाउन से।
ट्वेल्थ, ग्यारहवीं कहाँ पढ़े? स्कूलिंग। तो ग्यारहवीं स्कूलिंग करके बारहवीं फाउंडेशन में जब बच्चे आते हैं तो बहुत से दफा तो हवाई ऊपर से पार होती है।
बिल्कुल एक बार हाँ, शुरुआत में काफ़ी दिक्कत आती है, एक पढ़ने का तरीका अलग, और फिर बाद में कैचअप हो गया, कोई दिक्कत नहीं है।
आपकी क्या स्थिति रही थी? जी, तो आप मानते हो कि आपको बारहवीं में आना चाहिए था या यहाँ नहीं आना चाहिए था,
नहीं नहीं, अगर नहीं आता तो ये काफ़ी बड़ी गलती होती, पर तो काफ़ी फ़ायदा होता।
और ग्यारहवीं में आ जाते तो काफी फायदा होता। अब चलते हैं कुणाल सेन की तरफ। कुणाल मदनगंज किशनगढ़ अजमेर का रहने वाला है और कुणाल के पापा जी हैं वो मार्बल व्यवसायी हैं और मदर टीचर हैं। तो कुणाल सबसे पहले अपने बारे में बताएं,
नमस्ते सर, मैं कुणाल। मैं जब यहाँ एलेवेंथ में आया था सर, एलेवेंथ में आया था और टेंथ में एवरेज से भी नीचे था, तो थोड़ा हार्ड हुआ पढ़ाई करना।
टेंथ में क्या परसेंटेज थे आपके?
सर सी जी पी चलते थे, सी बी एस ई में seven
C G P A seven. C G P A seven को प्रिंस एकेडमी में तो almost lowest, lowest सैकड़ों बच्चों में सबसे कम सीजीपीए माना जाता था।
six. Yes sir yes sir yes sir sir मैं जब मैं आया था तो सबके nine, nine point two, nine point four class में पूछा था, टेन बाई टेन वाले से बहुत थे, तो उनके बीच में बैठ के पढ़ना वो भी थोड़ा था सर।
जी, टेन बाई टेन वाले भी बहुत होंगे। जी,
और इसके अलावा थोड़ा हार्ड हुआ पर सर मेहनत करी और टीचरों का सब बहुत सपोर्ट रहा तो उससे सर मेहनत मेहनत करी और नंबर आ गया सर।
जी। डॉक्टर बन गए जा रहे हैं।
Yes sir.
बहुत अच्छा। तो कुणाल, पापा जी मार्बल का काम करते हैं किशनगढ़ में, लंबा चौड़ा किशनगढ़ मार्बल का व्यापार है।
Yes sir.
मैंने सुना मार्बल के व्यापार में बड़े मुनाफे का काम होता है।
सर इसका तो पता ही नहीं था पापा ही जाने।
जाने पापा ही जाने। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट चलते हैं फिर अक्षत भाटी की तरफ। अक्षत बताएं कैसी जर्नी रही आपकी NEET की तैयारी की?
घर से निकलने के बाद यहाँ बाहर आकर रहना काफ़ी थोड़ा मुश्किल रहता है और उसके बाद काफ़ी
लालन पालन भी थोड़ा शायद थोड़ा सॉफ्ट हुआ होगा चूरू में।
<laughs> कुछ ऐसा कह सकते हैं।
जी।
और यहाँ आकर रहना और खान पान बदलना, पहली बार घर से निकलना थोड़ा मुश्किल होता है।
हम्म।
यहाँ पढ़ाई का तरीका और सब कुछ अलग था, पर धीरे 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 काफ़ी चीज़ें सीखने को मिलती है बाहर आने के बाद।
जी।
खासकर प्रिंस में इतना अच्छा अनुभव मिला और टीचर्स, स्टाफ सब कुछ इतना सपोर्टिव था कि आज जो कुछ भी हूँ बहुत बहुत थैंक यू है सब पूरी संस्था को और गार्जियंस को जो आज मुझ पर विश्वास करके आज मुझे घर से दूर।
बहुत बढ़िया।
जो कमियां इलेवेंथ में रह गई थी वो मैंने ट्वेल्थ में कैचअप में जो देरी की वो मैंने टारगेट के ज़रिए पूरे करने की कोशिश की।
हम्म। जी।
जब ट्वेल्थ के बाद टारगेट का समय था तो मैं थोड़ा असमंजस में था। पापा जी ने कहा कि मुझ पर विश्वास कर और एक बार आंख बंद करके चला जा।
जी जी।
और एक महीने बाद पूछा कि भाई अगर मन नहीं लग रहा है या कुछ नहीं जच रहा है तो वापस घर आ जाए या कहीं देखते हैं।
हाँ। जी जी।
फिर मैंने कहा कि नहीं अब पढ़ूंगा तो यहीं से पढ़ूंगा, और अच्छा रहा सब कुछ।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। नो डाउट ये जग जाहिर है कि जब बच्चा ग्यारहवीं स्कूलिंग करके बारहवीं में फाउंडेशन से शुरुआत करता है तो एक बार चीज़ें सेट होना काफ़ी टफ होता है, लेकिन बारहवीं में भी अगर अपन ने शुरुआत की कर दी है तो अपन टारगेट में शुरुआत करने से एक कदम आगे चले जाते हैं।
बिल्कुल आगे हो जाते हैं, बिल्कुल
चलते हैं आगे फिर कुणाल सेन की तरफ।
Sir.
मदनगंज, किशनगढ़, कौन सी स्कूल से दसवीं की आपने?
K D Jain public school sir.
KD Jain school भी बहुत अच्छा फेमस माना जाता है।
Yes sir की।
केडी जैन के बच्चे भी प्रिंस में काफी पढ़ते हैं, सक्सेस भी अच्छे हो रहे हैं।
यस सर। और सर जस्ट मैं तो ये बोलूँगा सर, जब मैं इलेवेंथ में आया था तब टेंथ तो टेंथ में भी सेवन थी, कुछ ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं था, तो यहाँ पे आया तो डाउट काउंटर की सुविधा बहुत अच्छी मिली।
जी।
मैं शुरुआत में आती मैं सर के पास गया, सर मेरे को ये समझ में नहीं आया, सर ये समझ में नहीं आया, तो उन्होंने मुझे पर्सनली बैठ के समझाया कि ये मैंने आज की क्लास में ये समझाया था, तो और ध्यान देना, बाकी कोई दिक्कत है तो फिर मेरे पास आ जाना कोई।
तो आप ये बताएं, सेवन सी जी पी ए टेंथ में, मैं बार बार जिक्र इसलिए करता हूं कि सेवन सी जी पी ए टेंथ में काफ़ी कम माना जाता है, तो उस टाइम आपने NEET की तैयारी की हिम्मत की, क्या क्या विचार थे दिमाग में?
सर विचार तो पापा का था डॉक्टर बनाने का, उनका डिसीजन था कि तू साइंस बायोलॉजी ले और NEET की NEET का ही है <laughs> माना जाता था, पर मेरे पापा का ऐसा मानना था कि आगे जाके डॉक्टर बने और उसमें
जी। हम्म। काम तो मार्बल वाला भी अच्छा माना जाता है। जी। डेफिनेटली डॉक्टर के माध्यम से जो आप सोसाइटी की सेवा कर सकते हो, एक सिक पर्सन की सेवा कर सकते हो, वैसा सेटिस्फेक्शन और किसी भी लाइन में नहीं मिलता है। हम्म।
और सर ये भी था कि घर अभी तक पूरे परिवार में एक भी डॉक्टर नहीं है, तो अगर तू बन जाएगा तो।
जी जी। तो मार्बल के व्यवसाय में तो डॉक्टरी की सोचेंगे भी क्यों?
<laughs> Yes sir.
यस और नो? फिर चलते हैं अक्षत भाटी की तरफ। अक्षत भाटी कुछ विशेष संस्मरण शेयर करें, एनी स्पेशल मेमोरीज इन प्रिंस?
बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल सर।
आज बाल बहुत बड़े कर रखे हैं आपने, प्रिंस में इनके कितने परसेंटेज बाल अलाउ थे?
और सर प्रिंस में मैं छोटे छोटे बाल रखता था, तो जब NEET के बाद चाहे गैप मिला, इसमें पूरी इच्छा पूरी कर ली बाल बढ़।
जी जी जी।
तो सर जब मैं ट्वेल्थ के साथ NEET का एग्जाम में अपीयर हो रहा था, तब इलेवेंथ का स्कूलिंग से था तो काफ़ी वीक था पोर्शन मेरा।
हम्म
तो यहाँ मैंने डाउट काउंटर पे जो टीचर्स थे उनसे कंसल्ट किया, तो भी काफ़ी कम टाइम था NEET के दौरान और टीचर्स ने काफ़ी सपोर्ट दिया।
हम्म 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 हम्म
भी इवन एक डाउट काउंटर के जो टीचर्स थे इतने डेडिकेटेड थे कि भी अलग से स्पेशल एक घंटा, भी क्लास सुबह आठ से है तो अलग से सात बजे आके एक घंटे मेरे लिए भी कम से कम ये है हमारे पास तो इसको अच्छे से एक टॉपिक कंप्लीट कराएं, तो काफ़ी अच्छा सपोर्ट रहा।
हम्म हम्म
वो एक बेस्ट एक्सपीरियंस था कि वहाँ उस टाइम जो मैंने उन टीचर से सीखा वो आगे पढ़ना नहीं पड़ा मुझे, काफ़ी अच्छा सपोर्ट रहा।
जी।
और हॉस्टल्स की व्यवस्था काफ़ी अच्छी रही, एकदम घर जैसा माहौल, घर जैसा खाना।
घर जैसा माहौल तो हॉस्टल वाले कहते हैं, लेकिन होता नहीं। घर में मर्जी से सो, मर्जी से खाओ, या टाइम पे बेल के साथ उठो, मैस का फिक्स मेनू का भोजन करो, तो ऐसा कैसे कह सकते हैं?
नहीं नहीं सर,
ये तो हम लोग प्रचार में कहते हैं घर जैसा माहौल।
नहीं सर, एक महीने दो महीने रहने के बाद सब घर जैसा लगने लग जाता है।
हाँ, पहले तो नहीं लगता, लेकिन फिर वातावरण में बच्चा सेट हो जाता है और सब कुछ घर जैसा लगने लग जाता है, क्योंकि उस कैंपस के कण कण में मन विराजने लग जाता है।
<laughs> घर जैसा लगने लग जाता है। बिल्कुल बिल्कुल।
तो कुणाल, आप बताएं कोई स्पेशल एक्सपीरियंसेस?
सर फ़ोन की आदत तो सर होती है शुरुआत से ही जो थे।
जी जी, डिजिटल फोन, स्मार्टफोन इस्तेमाल करते थे?
यस सर, यस सर।
जी जी।
तो उसकी आदत थी, यहाँ पे आया जब शुरुआत में तो मन भी नहीं लगा, पर धीरे धीरे मन भी सेटल हो गया।
हम्म।
और
आते ही जब पता चला कि यहाँ फोन अलाउ नहीं है हॉस्टल में, तो आपने कोशिश की होगी यहाँ तो नहीं पढ़ूंगा।
नहीं सर, पापा का डिसीजन था कि पापा जब यहाँ पे
जी जी। इसका मतलब पापा ने जो डिसीजन लिए वो डिसीजन आपके लिए आ, मतलब बेनिफिशियल साबित होते गए। जी जी।
हंड्रेड परसेंट सर।
तो मैं पापा जी का भी आभार व्यक्त करना चाहूँगा। कन्हैया लाल जी सेन मार्बल के व्यवसायी हैं और इंदिरा सेन मैम हैं, वो गवर्नमेंट टीचर हैं। मैं आपको विशेष रूप से बधाई देना चाहूँगा कि बच्चे को प्रॉपर मार्गदर्शन करना और बच्चे की सिंसियरिटी कि पेरेंट्स के मार्गदर्शन को, सजेशन को एज इट इज फॉलो करना। यस।
और मैं तो कहता हूँ सर दोस्त भी बहुत अच्छे बने, पढ़ने वाले, मेनली मेरे जैसे बच्चे के लिए, एवरेज बच्चे के लिए पढ़ने वाले दोस्त बने यहाँ पे। तो उन्होंने
आपके नंबर कम आए हैं लेकिन अपने आप को आप एवरेज बच्चा नहीं माने।
ए,
जो डॉक्टर बच्चा बन रहा है वो अपने आप में ब्रिलियंट है। हो सकता है कभी नंबर कम हो, अगर किसी बच्चे के कभी नंबर कम होते हैं तो उसको परमानेंट नहीं कहा जा सकता।
और दोस्त
तो आज से ये कहना बंद कर दें कि मैं एक एवरेज स्टूडेंट था।
यस सर।
जी।
और सर बहुत अच्छा लगा सर यहाँ पे हर चीज़ और मैनेजमेंट यहाँ का सर सुपर है।
आज तो आप मैनेजमेंट सुपर बताते हो, लेकिन जब हॉस्टल में रहते हो तो कहते हो कि थोड़ी स्ट्रिक्टनेस ज़्यादा है, उस पर दो शब्द कहें।
नहीं सर बस मतलब सर संस्था को तो हंड्रेड परसेंट ये होता है कि कैसे कैसे रिजल्ट अच्छा बनाया जाए, तो बस उसी के लिए सर पढ़ाई ज़्यादा से ज़्यादा।
जी जी। तो उसी पे अक्षत बाठी आप बताएं, जब बच्चे पढ़ते हैं तब कहते हैं थोड़ा सा मामला थोड़ा स्ट्रिक्ट है, शेड्यूल्ड ज़्यादा है, तो उस पर आपकी क्या राय है? और बाद में कहते हैं बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है।
सर वो सोने को निखरने के लिए तपना पड़ता है।
तपना पड़ता है, एग्जैक्टली, बहुत अच्छी लाइन की। और अगर तपाएंगे नहीं तो उससे आभूषण ज्वेलरी बनेगी नहीं।
बिल्कुल।
तो अंतिम सवाल, कोई NEET एस्पिरेंट्स के लिए कोई आप स्पेशल टिप्स बताएं।
सर मेरा तो यही मानना है कि जो स्टाफ आपको सपोर्ट कर रहा है, जो टीचर्स हैं, उन पर पूरा ट्रस्ट रखें, हंड्रेड परसेंट ट्रस्ट, और बस कंसिस्टेंसी रखें, लगातार बढ़ते रहें और सब कुछ।
आपके भी मार्क्स में उतार चढ़ाव काफ़ी रहता था, पेरेंट्स संपर्क करते थे, रिपोर्ट्स कई बार देखते थे, तो उसके बारे में स्पेशल टिप्स बताएं, कैसे आप बच्चे अपलिफ्ट हो सकते हैं।
हाँ, काफ़ी उतार। बिल्कुल बिल्कुल। भाई मेरे जब मार्क्स ऊपर नीचे होते थे काफ़ी भी असमंजस में था कि भाई ख़राब मार्क्स आ रहे हैं, आगे क्या होगा। पेरेंट्स के टच में अच्छा रहा, टीचर्स के टच में अच्छा रहा, तो कॉन्टैक्ट से थोड़ा अपलिफ्टमेंट होता है ताकि बच्चा थोड़ा डिमोरलाइज नहीं, मनोबल बढ़ता रहता है, जिससे पढ़ने का लगातार रुझान रहता है, जिससे कि थोड़ी कंसिस्टेंसी में मदद मिलती है।
मनोबल बढ़ता रहता है। कौन से सब्जेक्ट को किस तरह से महत्व दिया जाए?
मैं मेरा मानना यह है कि भाई बायोलॉजी जो है अगर NEET के लिए है तो सबसे पहले वो स्ट्रांग होनी चाहिए।
कितने नंबर बनाए आपने बायो में?
बायो में मेरे पूरे में पूरे सही है।
360 बटा 360, वेरी गुड, बहुत अच्छा स्कोर, बहुत बढ़िया।
बिल्कुल बिल्कुल। तो बायोलॉजी अगर अच्छी, बिल्कुल, उसके बाद बाकी सब्जेक्ट को बायोलॉजी मेन पोर्शन कवर करती है, तो उसके बाद
बायो को आपने स्ट्रेंथ बना लिया जी। डेफिनेटली अच्छा टिप्स आपने बताया कि बायो सब्जेक्ट स्कोरिंग होता है, अगर उसमें आप स्कोर करने से पीछे रह जाते हैं तो बायो का आप बेनिफिट नहीं ले पाते जी।
नहीं ले पाएंगे।
तो कुणाल, NEET के लिए टिप्स बताएं, स्पेशल टिप बाय यू.
सर
आप तो उन बच्चों के लिए स्पेशल टिप्स बता दें जिनके दसवीं में एवरेज नंबर रह जाते हैं और वो डॉक्टर आईआईटीएन बनना चाहते हैं, तो उनके लिए टिप्स बताएं।
सर हर सब्जेक्ट को सर इक्वल इम्पोर्टेंस दे। नहीं और
पहले तो इस चीज में बताएं कि दसवीं में मान लीजिए बच्चे के एवरेज नंबर रह गए और डॉक्टर आईआईटीएन उसको बनने की सोचनी चाहिए या नहीं, और सोचे तो क्या क्या करना चाहिए?
सर सर हंड्रेड परसेंट सोचना चाहिए और सोचने से मैं एक अच्छी संस्था का भी बहुत रोल रहता है उसमें। हर सब्जेक्ट को अपने टीचर से भी डिस्कस करे, को अपने दोस्तों से भी समझे जो नहीं आ रहा, और उसके बाद में पेपर ज़्यादा जो संस्था का जो ज़्यादा से ज़्यादा पेपर लेती है, जैसे PCP है, ज़्यादा से ज़्यादा पेपर लेती है तो उसमें अपने आप पता लगता रहता है कि अपन कहाँ हैं अपने क्या।
कितने पेपर देते थे आप, कितने दिनों से पेपर लगते थे?
लास्ट में तो सर रोजने लगे और मैं तो रोजने हर हर साल पेपर देता था।
रोजाना ही देते थे। कई बार अपन सुनते हैं कोचिंगों में दो सप्ताह तीन सप्ताह से टेस्ट होते हैं।
हाँ यह सर PCP में तो हर संडे होता है और वैसे ये और डेली भी एक आधे घंटे का एक पेपर होता है, वो उससे भी सर रिदम बनी भी रहती है।
हम्म जी, रिदम बनी हुई रहती है। बहुत अच्छी बात। तो ये डिस्कशन था NEET अचीवर्स अक्षत भाटी और कुनिल, कुणाल सेन के साथ। Wish you all the best.
Thank you sir.